हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES करके, अगर आप चाहो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख सकते हो। सब्सक्राइब करने के साथ साथ यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं कि यहाँ पे जो नेक्स्ट चार दिन है, राइट, तो बाजार के लिए कैसे यहाँ पे रहने वाले हैं। प्लस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोग कवर करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं अगस्त मंथ की बात करें यहाँ पे तो ऑलरेडी दो पब्लिक हॉलीडेज हम लोगों को देखने को मिला है एंड केवल अभी एक ही पब्लिक हॉलीडे रहा है। अगस्त मंथ की बात करें तो वो रहने वाला है थर्टी फर्स्ट अगस्त को, वेनसडे रहेगा गणेश चतुर्थी। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि ये जो हफ्ता रहेगा वो कंप्लीटली यहाँ पे नॉर्मल चलने वाले, मतलब बचे हुए चार दिन की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट वीक भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को मिलेगा बिना किसी इंटरप्शन के। सो यहाँ पे हम लोग बात करने वाले किस चीज़ से रिलेटेड, यस, आने वाले जो चार दिन है उसमें बाजार के लिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट्स है। सबसे पहले यहाँ पे मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिखाना चाहूँगा, जैसे कि अमेरिकन बाजार। यस दोस्तों, अमेरिकन बाजार की अगर हम लोग बात करें तो डेफिनेटली 12 अगस्त, यस 12 अगस्त की अगर हम लोग बात करें तो सवा चार सौ पॉइंट की तेज़ी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी। सो ये बहुत ही कमाल की बात है। यूजुअली हम लोग फ्राइडे के दिन जो भी चीज़ें हो जाती है हम लोग उसको भूल जाते हैं क्योंकि सैटरडे संडे छुट्टी रहता है एंड इस वक्त तो हम लोगों को मंडे के दिन भी मतलब तीन लगातार छुट्टियाँ देखने को यहाँ पे मिली है। सो अमेरिकन बाजार ने दमदार परफॉर्मेंस दिखा था फ्राइडे के दिन, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो गजब की तेज़ी हम लोग को देखने को मिली थी। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें इसके चलते इंडियन मार्केट का जो माहौल है, देखिए हमारा माहौल ऑलरेडी पॉजिटिव है एंड हमें जो खतरा है वो विदेश से ही है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो एक अनुमान है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि फ्राइडे की क्लोजिंग देखने को मिले, उसके बाद सैटरडे संडे देन मंडे, तीन दिन का गैप है, तो इसके बीच में भी बहुत सारी खबरें यहाँ से ना वहाँ से आई होगी, तो उन सबका कंबाइंड रिएक्शन कम कल हम लोग को देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहली न्यूज़ की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें इस हफ्ते की इंपॉर्टेंट कौन सी रहने वाली है, तो दोस्तों वो रहने वाली एफ ओ एम सी के मिनट्स। यस दोस्तों, एफ ओ एम सी की बैठक ऑलरेडी हो चुकी है, बट जो भी मीटिंग होती है उस-, उसके मिनट्स जारी किए जाते हैं एंड उस मिनट से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स रहते हैं जो हम लोगों ने यहाँ पे फोकस में र-, रखने होते हैं, राइट। एंड ये कब रहने वाला है, ये इसी हफ्ते की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, राइट, तो वेनसडे के दिन हम लोग को देखने को यहाँ पे, बुधवार के दिन देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एंड उसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या रहेगा, इन्वेस्टर ने क्या इंपॉर्टेंट चीज़ को देखना होता है, कमेंट्री। यस दोस्तों, कमेंट्री की बात करें, किस चीज़ की कमेंट्री, ग्रोथ, ग्रोथ से रिलेटेड प्रोजेक्शन की बात करें, इन्फ्लेशन की बात करें, रिसेशन की बात करें एंड आगे आने वाले रेट हाइक से रिलेटेड क्या आउटलुक है, इससे रिलेटेड जो भी कमेंट्री यहाँ पे रहेगी उसी चीज़ के ऊपर फोकस यहाँ पे रखा जाता है। अगर हम लोग यहाँ पे इसके पहले के मॉनेटरी पॉलिसी एमपीसी की बैठक की बात करें, 75 बेसिस पॉइंट का रेट हाइक हम लोग को दो बार देखने को ऑलरेडी यहाँ पे मिल चुका है। एंड इसी से रिलेटेड मिस्टर पॉवेल जी अगर कोई और एक्स्ट्रा यहाँ पे चीज़ यहाँ पे नोट करते हैं या नहीं, ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा, क्योंकि हम लोग को पहली बार अमेरिकन बाजार में इन्फ्लेशन, पहली बार मतलब इस साल के अगर हम लोग हिसाब से यहाँ पे बात करें तो लगातार जो इन्फ्लेशन बढ़ रहा था वो हम लोगों को नीचे आते हुए देखने को मिला। आप सभी लोगों को पता है 9.1 था, एक्सपेक्टेशन था 8.7, बट रियलिटी में 8.5 आया, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। बाजार ने भी उसको धमाकेदार तरीके से वेलकम यहाँ पे किया था। तो डेफिनेटली एफओएमसी की बैठक के मिनट्स जारी होने वाले हैं, तो उसके ऊपर भी पूरे बाजार का फोकस यहाँ पे रहने वाला है। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट से related, so second important point रहने वाला है, उसमें से एक पार्ट तो हो चुका है इंडिया का सीपीआई इन्फ्लेशन, ये वाला तो डेटा आ चुका है जो कि 7.1 मतलब 01 देखने को मिल रहा था, अभी 6.7 पे हम लोग को आते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, मैं तो उसको अच्छा ही मानता हूँ। एंड उसी से रिलेटेड अभी इंडिया का डब्ल्यूपीआई इन्फ्लेशन का डेटा हम लोगों को यहाँ पे रिलीज होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जो अनुमान लगाया जा रहा है, ये बताया जा रहा है कि expert feels likely to decline the such data somewhere around 15.18% in June 2022। So देखना पड़ेगा अभी ओरिजिनल डेटा यहाँ पे क्या आता है, बट उसके ऊपर भी बाजार का ज़रूर अच्छी तरीके से फोकस यहाँ पे रहने वाला है। देन अगर हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम लोग बात करें, पॉइंट नंबर थ्री, आई होप मैं सही लिख रहा हूँ। सो पॉइंट नंबर थ्री की बात करें तो ऑब्वियसली फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स का जो डेटा रहेगा वो भी हम लोगों को यहाँ पे जो मतलब अभी तक जो भी सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है, ऑब्वियसली ट्वेल्थ अगस्त एंडेड की वो रिलीज कब होने वाला है, ऑन फ्राइडे। यस, इसी हफ्ते के फ्राइडे के दिन फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का भी डेटा हम लोग को रिलीज होते हुए देखने को मिलने वाला है। देखा गया तो ये रेगुलर बेसिस के ऊपर रहता है ये सारी चीज़ें, इसमें कोई अनएक्सपेक्टेड सरप्राइजिंगली ऐसा कोई मूवमेंट देखने को मिला तभी जाके बाजार इसके ऊपर रिएक्शन यहाँ पे दे सकता है। देन अगर हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट जो है पॉइंट नंबर फोर, तो इससे रिलेटेड बात करें तो बहुत सारे कंपनी के डिविडेंड हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं, राइट। आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे लंबी लिस्ट है जो ऑलरेडी अनाउंस यहाँ पे कर चुके हैं। सो एक्स डिविडेंड हम लोग को होते हुए देखने को मिलने वाले हैं। एंड आर ई सी जो कंपनी आर ई सी लिमिटेड, उससे रिलेटेड भी मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, वो हम लोग को एक्स बोनस होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो जस्ट एक ये फॉर्मेलिटी वाला न्यूज़ था, ये भी आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे पता होना चाहिए। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें नंबर फाइव, सो दोस्तों इन्फ्लेशन का भी डेटा कुछ और भी कंट्रीज़ का आने वाला है, जैसे कि अगर हम लोग बात करें यूरो एरिया की अगर मैं बात करूँ सो थर्सडे के दिन वो देखने को मिलेगा। एंड अगर मैं जापान की बात करूँ तो इन्फ्लेशन का डेटा हम लोगों को फ्राइडे के दिन देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो ये भी पॉइंट आप लोगों को ज़रूर पता यहाँ पे होने चाहिए। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो नो डाउट जो यहाँ पे सबसे ज़्यादा खुशहाली लेकर आए हैं लगातार बाइंग करने वाले कौन, फॉरेन इन्वेस्टर। अभी हर किसी को पता चल गया है कि फॉरेन इन्वेस्टर ने तो मन तो बना लिया कि इंडियन मार्केट में अभी वो अपनी बाइंग यहाँ पे जारी रखेंगे एंड इसके चलते बाजार में अच्छी तेज़ी बनी रहेगी। बट ऑब्वियसली यहाँ पे अगर कोई अनसर्टन वाली न्यूज़ अगर सामने आ जाती है तो फॉरेन इन्वेस्टर अपना जो रुख है अभी वो यहाँ पे लगातार पैसा लगा रहे, वो पैसा निकाल भी सकते हैं। ये तो इतना तो अभी आप लोगों को पता चल ही गया होगा। सो हम लोग ये ज़रूर प्रे करेंगे कि बाजार में कोई अनसर्टन एक्टिविटी यहाँ पे होनी नहीं चाहिए, खास करके जो वॉर से रिलेटेड अभी हम लोगों को एक नया तड़का लगते हुए देखने को मिला था, हुआ तो नहीं बट हम लोग मतलब मैं चाइना ताइवान की बात कर रहा हूँ। सो ऐसी चीज़ों से डेफिनेटली अगर हम दूर रहेंगे तो इंडियन मार्केट के लिए बहुत ही अच्छी बात यहाँ पे रहेगी। एंड फॉरेन इन्वेस्टर यहाँ पे बारह दिन मतलब बारह अगस्त तक लगातार उन्होंने जितना भी ट्रेडिंग सेशन था अगस्त मंथ का, सभी वक्त उन्होंने यहाँ पे बाइंग किया है। तो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि आने वाले पूरे अगस्त मंथ में वो शायद से अपनी बाइंग को कंटिन्यू रख सकते हैं। सो डेफिनेटली इसके चलते डॉलर का हम लोग को इनकमिंग फ्लो आते हुए देखने को मिल जाता है एंड इंडिया के लिए अच्छी बात यहाँ पे देखने को मिल जाती है। क्रूड की बात करें तो अगेन हंड्रेड के करीब जाते हुए देखने को मिल रहा है, बट अभी भी हंड्रेड के नीचे ही है, जो कि हम लोग एक कह सकते हैं जो नेक्स्ट एक्सपेक्टेशन रखा गया था। कौन से एक्सपेक्टेशन की मैं बात कर रहा हूँ? यस, जो भी एस्टिमेट्स आरबीआई ने किए थे, आप सभी लोगों को याद होगा आरबीआई ने जो भी एस्टिमेट्स दिए हैं उसके नीचे उन्होंने यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखे थे। कौन सा पॉइंट लिखा था कि हम लोग ये सारे एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं on the basis of crude hundred dollar प्रति बैरल। सो डेफिनेटली जब तक क्रूड यहाँ पे हंड्रेड, हंड्रेड के आसपास या हंड्रेड के नीचे है तब तक हम लोग उन सभी चीज़ों को अच्छा ही यहाँ पे मान सकते हैं, राइट। सो क्रूड फिलहाल देखेंगे डब्ल्यू टी I Brent फिलहाल तो 90 के रेंज में देखने को मिल रहे हैं। देन अगर हम लोग यहाँ पे गोल्ड की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फिफ्टी फोर फोर हंड्रेड का रेंज गोल्ड का अभी हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो यस डॉलर, डॉलर की बात करें तो वापस एक बार हम लोग को थोड़ा बहुत कमबैक होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बीच में 80 को टच किया था, देन बहुत अच्छी पिटाई हुई थी एंड वापस थोड़ा अभी हम लोग को कमबैक होते हुए देखने को मिल रहा है। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें तो डॉलर बहुत ही स्ट्रॉन्ग है against the Indian rupee, but definitely यहाँ पे आने वाला इनफ्लो एंड यहाँ पे डॉलर इंडेक्स की बात करें, डॉलर की बात करें सो 108 के लेवल पे था, अभी धीमे धीमे करके 106 को भी यहाँ पे पछाड़ कर नीचे यहाँ पे आ चुका है। सो डेफिनेटली इंडियन मार्केट के लिए पॉजिटिव बात है, इसको हम लोगों ने बिल्कुल भी इग्नोर करना नहीं चाहिए। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें नो डाउट आखिरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन सा, ऑप्शन चेन से रिलेटेड। सो दोस्तों ऑप्शन चेन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो फिलहाल सत्रह सात सौ, सत्रह सात सौ पचास के बीच में हम लोग यहाँ पे चल रहे हैं। एंड अगर हम लोग यहाँ पे सपोर्ट की बात करें, राइट, क्लोजेस्ट सपोर्ट की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यह है सपोर्ट लेवल। सो वो कौन सा लेवल है तो चलिए मैं चेक कर लेता हूँ, सत्रह छः सौ। यस, सत्रह छः सौ पे क्लोज सपोर्ट लेवल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर इसके नीचे अगर हम लोग चले जाए तो सत्रह पाँच सौ पे अच्छा खासा सपोर्ट फिलहाल तो देखने को मिल रहा है। हालांकि मैं अगेन कहना चाहूँगा ये चीज़ें डेटा फटाफट हम लोग को चेंज होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सिमिलर वे अगर हम लोग रेसिस्टेंस की बात करें, रेसिस्टेंस थोड़ा हम लोग कह सकते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोग ज़रूर नोट करेंगे क्योंकि आप सब लोगों को पता है इसी को तोड़कर आगे यहाँ पे बढ़ना है। सो रेसिस्टेंस की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे सत्रह आठ सौ इसको ब्रेक करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। मुश्किल हो सकता है मतलब मैं डेटा के हिसाब से बात कर रहा हूँ। अगेन कहना चाहूँगा कि यहाँ पे जैसी भी खबर आएगी उसके हिसाब से प्लस माइनस बाजार में होता रहता है। एंड ऑलरेडी अमेरिकन बाजार 400 प्लस पॉइंट से भागते हुए देखने को मिला था। सो डेफिनेटली अगर सत्रह आठ सौ टूट जाता है तो डायरेक्टली अठारह हज़ार के लेवल को बाजार यहाँ पे टेस्ट करने जाएगा। टेस्ट करेगा मतलब तोड़ेगा तो ज़रूर, बट उसके ऊपर मतलब सस्टेन रहना थोड़ा मुश्किल भी यहाँ पे हो सकता है, राइट। एंड अगर अठारह हज़ार के ऊपर क्लोजिंग दिया बाजार ने तो बहुत ही शानदार पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पे रहेगी ही रहेगी, क्योंकि अठारह हज़ार पे भी अगर आप देखोगे तो बहुत ही स्ट्रांग हम लोगों को यहाँ पे सारे कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। ओपन इंटरेस्ट भी ज़बरदस्त वापस हम लोग को बिल्ड होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो देख लेते हैं यहाँ पे किस प्रकार से बाजार यहाँ पे वर्क यहाँ पे कर लेता है। बट फिलहाल हम लोग कह सकते हैं कि बाजार का जो मोमेंटम है वो हम लोग को धीमे धीमे क्यों ना हो सही, वो ऊपर जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो डेफिनेटली कोई भी नई नेगेटिव न्यूज़ बाजार को परेशान कर सकती है। हाँ, इन्फ्लेशन, मैक्रो इकोनॉमिक डेटा से रिलेटेड कोई भी चीज़ आ जाती है तो समहाउ बाजार उसको एडजस्ट कर लेगा, मैनेज कर लेगा, हजम कर लेगा। पर अनएक्सपेक्टेड अगर कोई न्यूज़ आ जाती है, राइट, तो शायद से बाजार के लिए फिर घातक यहाँ पे साबित हो सकती है। सो जैसे मैंने बार बार कहा है कि आप लोगों ने प्रे करना चाहिए कि यहाँ पे कोई भी अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ सामने नहीं आनी चाहिए। तो अगर ऐसा नहीं होता है तो डेफिनेटली इंडियन मार्केट धीमे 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 करके हम लोग को ऊपर ही भागते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में प्रॉपरली बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।